नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जी हां, आपको बता दें, दो राज्यों में हुए एक चुनाव नतीजे में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। जी हां, आपको बता दें, दो राज्यों में एमएलसी के चुनाव हुए थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा है। इस चुनाव नतीजों में कांग्रेस एनसीपी ने बाजी मार ली है। विधान परिषद के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है। वहीं प्रधानमंत्री मोदी के निर्वाचन क्षेत्र में भी भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। यहाँ पर समाजवादी पार्टी ने झटका देते हुए जीत दर्ज की है। जी हाँ दोस्तों, एक एक कर सभी सीटों के बारे में आपको बताएंगे कौन कहां से कितने सीटों पर जीता है। लेकिन इससे पहले आपको बता दें, दोनों राज्यों के विधान परिषद चुनाव इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम से नहीं हुए, बल्कि बैलेट पेपर से हुए हैं। और इस बैलेट पेपर से हुए चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। जी हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है, जैसे विधान परिषद के चुनाव में बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया गया है, क्या वैसे ही सभी चुनाव में ईवीएम की जगह बैलेट पेपर का इस्तेमाल करना चाहिए? जैसा कि विपक्षी पार्टियां लगातार ईवीएम में गड़बड़ी करने का आरोप लगाती आ रही हैं और मांग करती आई हैं कि ईवीएम की जगह बैलेट पेपर से ही चुनाव कराया जाए। आपके हिसाब से क्या सही है, बैलेट पेपर या फिर ईवीएम? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल होता है। साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। जी आपको बता दें, मंगलवार को हुए Maharashtra और उत्तर प्रदेश विधान परिषद के चुनाव नतीजे आ चुके हैं। आपको बता दें, Maharashtra विधान परिषद चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। वहीं इस चुनाव नतीजों में कांग्रेस एनसीपी को बड़ी जीत मिली है। जी आपको बता दें, नागपुर स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी को बुरी तरह से हार मिली है, जबकि नागपुर भाजपा का गढ़ माना जाता है। इस सीट पर पहले केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और फडणवीस के पिता गंगाधर राव जीत हासिल कर चुके हैं। हालांकि इस चुनाव को महाविकास अघाड़ी और भारतीय जनता पार्टी के बीच प्रतिष्ठा की लड़ाई के तौर पर देखा जा रहा था। अब यहां से भी भारतीय जनता पार्टी के बुरी तरह से हार हुई है। जी आपको बता दें, Maharashtra विधान परिषद की कुल छह सीटों में से भारतीय जनता पार्टी के खाते में सिर्फ एक सीट ही गई है। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश की ग्यारह विधान परिषद सीटों के बारे में भी आपको आगे बताएंगे। यहाँ भी कई सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है, लेकिन Maharashtra की विधान परिषद की छह सीटों पर सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को एक सीट से ही संतोष करना पड़ा है। यहाँ की छह सीटों में से एनसीपी और Congress के खाते में चार सीटें गई हैं, वहीं एक सीट निर्दलीय उम्मीदवार के खाते में गई है। आपको बता दें, Maharashtra में एमएलसी चुनाव में एनसीपी के अरुण लाड पुणे डिवीजन के स्नातक और सतीश भानु दास राव चौहान ने औरंगाबाद डिवीजन के स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से जीत दर्ज की है। वहीं Congress के जयंत दिनकर असगावकर पुणे डिवीजन शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से जीत गए हैं, जबकि Congress के अभिजीत गोविंद राव बंजारी ने नागपुर डिवीजन ग्रेजुएट निर्वाचन क्षेत्र से बाजी मारी है। वहीं अमरावती डिवीजन शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से निर्दलीय उम्मीदवार किरण सारिक जीते हैं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी अमरीश रसिकलाल पटेल ने धुले नंदुरबार स्थानीय प्राधिकरण के निर्वाचन क्षेत्र से एमएलसी का उपचुनाव जीता है। हालांकि आपको बता दें, अमरीश Congress छोड़ भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे, जिस वजह से यहां पर दोबारा से चुनाव कराया गया था। यदि अमरीश Congress में ही रहते तो हो सकता था कि ये भी सीट Congress के ही खाते में जाती। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के खाते में छह सीट में से सिर्फ एक सीट ही गई है। वहीं Congress के खाते में दो सीट, एनसीपी के खाते में दो सीट और एक सीट निर्दलीय उम्मीदवार के खाते में गई है। इस चुनाव नतीजों से गदगद एनसीपी नेता नवाब मलिक का कहना है कि ये चुनावी नतीजे पिछले वर्ष में महाविकास अघाड़ी के विकास कार्यों पर मुहर की तरह है। अब भारतीय जनता पार्टी को सच्चाई स्वीकारना चाहिए। उनका कहना है कि विधान परिषद चुनाव परिणाम देखने के बाद भारतीय जनता पार्टी का राज्य में सत्ता परिवर्तन का दावा खोखला साबित हुआ है। वहीं Maharashtra विधान परिषद की छह सीटों में पांच सीटों पर हार के बाद Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने निराशा व्यक्त करते हुए कहा कि चुनाव के नतीजे हमारी उम्मीद के मुताबिक बिल्कुल नहीं रहे। उनका कहना है कि हम अधिक सीटों की उम्मीद करके बैठे थे, लेकिन केवल एक ही सीट जीत पाने में कामयाब हुए। उनका कहना है कि हमने महाविकास अघाड़ी के संयुक्त शक्ति का गलत आकलन किया था। आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने Maharashtra विधान परिषद चुनाव में अपने चार प्रत्याशी उतारे थे। इन चार में सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का एक ही प्रत्याशी जीत पाने में कामयाब हुआ है। हालांकि आपको बता दें, इस चुनाव को जीतने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया था। वहीं Congress भी, यानी महाविकास अघाड़ी, Congress, एनसीपी और शिवसेना भी इस चुनाव को जीतने के लिए पूरी ताकत झोंक दिए थे, जिसके बाद महाविकास अघाड़ी यानी Congress एनसीपी को Maharashtra विधान परिषद की छह सीटों में चार सीटें उनकी झोली में चली गई। सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के झोली में एक ही सीट जा पाई। वहीं एक सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार ने जीत दर्ज की है। वहीं उत्तर प्रदेश विधान परिषद की ग्यारह सीटों की बात करें तो यहाँ भी कई सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है। जहाँ आपको बता दें, यहाँ भी यानी उत्तर प्रदेश विधान परिषद की ग्यारह सीटों पर भी मंगलवार को चुनाव हुए थे। अब आज इन सभी ग्यारह सीटों के नतीजे सामने आ चुके हैं। आपको बता दें, बहुत ही कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के साथ ग्यारह सीटों के लिए बहत्तर जिलों में मतदान डाले गए थे। इसमें एक सौ प्रत्याशियों की किस्मत दांव पर लगी हुई थी। अब इन सभी उत्तर प्रदेश एमएलसी यानी विधान परिषद की सभी 11 सीटों के नतीजे लगभग आ गए हैं। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में हुए शिक्षक और स्नातक विधायकों के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। हालाँकि उत्तर प्रदेश विधान परिषद में अब भारतीय जनता पार्टी शिक्षकों की नुमाइंदगी करेगी। पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने शिक्षक खंड निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव में छह खाली सीटों में से तीन सीटों पर जीत दर्ज की है। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश विधान परिषद शिक्षक खंड लखनऊ में भाजपा प्रत्याशी उमेश द्विवेदी ने जीत दर्ज की है। वहीं शिक्षक मेरठ खंड निर्वाचन क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी श्री चंद्र शर्मा ने जीत दर्ज की है। वहीं शिक्षक वाराणसी खंड निर्वाचन क्षेत्र में समाजवादी पार्टी के लाल बिहारी यादव ने जीत दर्ज की है। शिक्षक आगरा खंड निर्वाचन क्षेत्र में निर्दलीय वित्त विहीन डॉक्टर आकाश अग्रवाल ने जीत दर्ज की है। वहीं शिक्षक गोरखपुर फैजाबाद खंड निर्वाचन क्षेत्र से निर्दलीय प्रत्याशी ध्रुव कुमार त्रिपाठी ने जीत दर्ज की है। वहीं शिक्षक बरेली मुरादाबाद खंड निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी डॉक्टर हरि सिंह ढिल्लो ने जीत दर्ज की है। वहीं स्नातक खंड निर्वाचन क्षेत्र की पाँच सीटों की बात करें तो यहाँ पर स्नातक आगरा खंड निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी मानवेंद्र सिंह ने सपा प्रत्याशी डॉक्टर असीम यादव को हराते हुए जीत दर्ज की है। वहीं स्नातक झांसी प्रयागराज खंड निर्वाचन क्षेत्र से सपा प्रत्याशी मान सिंह ने जीत दर्ज की है। वहीं स्नातक वाराणसी खंड निर्वाचन क्षेत्र से, यानी कि जहां से प्रधानमंत्री मोदी का निर्वाचन क्षेत्र है, वहां से समाजवादी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी केदारनाथ सिंह को हराते हुए समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आशुतोष सिन्हा विजयी घोषित हुए हैं। वहीं मेरठ और लखनऊ स्नातक खंड निर्वाचन क्षेत्र के नतीजे आने में थोड़ी देर लगेगी, लेकिन आपको बता दें, स्नातक लखनऊ खंड निर्वाचन क्षेत्र से निर्दलीय प्रत्याशी कांति सिंह आगे चल रहे हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी अवनीश यहां से दूसरे स्थान पर चल रहे हैं। वहीं स्नातक मेरठ खंड निर्वाचन क्षेत्र की बात करें तो यहां से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी दिनेश गोयल आगे चल रहे हैं। वहीं शिक्षक दल के प्रत्याशी हेम सिंह पुंडीर स्नातक मेरठ खंड निर्वाचन क्षेत्र से दूसरे नंबर पर बने हुए हैं। आपको बता दें, विधान परिषद की बरेली, मुरादाबाद, लखनऊ, मेरठ शिक्षक खंड की सीट पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी विजयी हुए हैं। विधान परिषद की लखनऊ खंड शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से ग्यारहवीं मतगणना के बाद भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी उमेश विजयी हुए हैं। बरेली मुरादाबाद खंड निर्वाचन क्षेत्र सीट पर भाजपा प्रत्याशी हरि सिंह ढिल्लो चुनाव जीते हैं। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी सपा प्रत्याशी संजय मिश्र को आठ हजार चार हजार आठ सौ चौसठ मतों के अंतर से हराया। आपको बता दें, ढिल्लो को प्रथम वरीयता के बारह हजार आठ सौ सत्ताईस वोट मिले, जबकि सपा प्रत्याशी संजय मिश्र को चार हजार आठ सौ चौसठ वोट प्राप्त हुए। हालांकि आपको बता दें, राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने अपने कार्यालय से रात नौ बजे इस परिणाम की पुष्टि की थी। वहीं मेरठ शिक्षक सीट पर भी 48 साल का रिकॉर्ड तोड़ते हुए भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी श्रीचंद शर्मा यहां से चुनाव जीते हैं। भाजपा के श्रीचंद शर्मा को प्रथम वरीयता में चार हजार एक सौ चौरासी वोटों की निर्णायक बढ़त मिली थी। इलाहाबाद झांसी खंड स्नातक निर्वाचन क्षेत्र सीट पर मतगणना के दूसरे चक्र में भारतीय जनता पार्टी के यज्ञदत्त शर्मा 707 वोट के अंतर से आगे चल रहे थे, जबकि सपा के डॉक्टर मान सिंह को एक हजार सात सौ उन्यासी मत मिले थे। वहीं वाराणसी में शिक्षक खंड निर्वाचन क्षेत्र की सीट पर सपा के लाल बिहारी यादव करीब 600 मतों से आगे चल रहे थे। सपा के लाल बिहारी यादव को अब वाराणसी शिक्षक खंड निर्वाचन क्षेत्र से विजयी घोषित किया गया है। वहीं आगरा के स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से निर्दलीय आकाश अग्रवाल पाँच हजार सात सौ अंठानवे वोट लेकर सबसे आगे थे। भारतीय जनता पार्टी के दिनेश वशिष्ठ तीन हजार छह सौ पचासी वोटों के साथ यहां पर दूसरे नंबर पे थे। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश की कुल 11 विधान परिषद सीटों में से भारतीय जनता पार्टी के खाते में अब तक चार सीटें जा पाई हैं, यानी कि चार सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी विजयी घोषित कर दिए गए हैं। वहीं झांसी, प्रयागराज, वाराणसी तीन सीट पर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी विजयी घोषित किए गए हैं। वहीं दो सीट निर्दलियों के खाते में गई है। आपको बता दें, इन 11 सीटों में से दो सीट के नतीजे अब तक सामने नहीं आए हैं, लेकिन रुझानों के मुताबिक मेरठ स्नातक खंड निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी दिनेश गोयल आगे चल रहे हैं और शिक्षक दल के प्रत्याशी हेम सिंह पुंडीर यहां पर दूसरे स्थान पर हैं, जबकि स्नातक लखनऊ खंड निर्वाचन क्षेत्र से निर्दलीय प्रत्याशी कांति सिंह आगे चल रहे हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी अवनीश यहां दूसरे स्थान पर बने हुए हैं। अब तक के जो नतीजे सामने आए हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी के खाते में अब तक चार सीटें जा चुकी हैं। वहीं सपा के खाते में तीन सीट जा चुकी है और निर्दलियों के खाते में दो सीट जा चुकी है। हालांकि अब तक के जो रुझान दो सीटों पर हैं, जिस पर एक पर भाजपा आगे चल रही है और एक पर निर्दलीय आगे चल रहे हैं, उससे अभी माना जा सकता है कि एक सीट और भारतीय जनता पार्टी के खाते में जुड़ सकती है, वहीं एक सीट निर्दलियों के खाते में जुड़ सकती है। हालांकि जैसे ही इन सीटों के क्लियर नतीजे आएंगे, हम आपके सामने इसका अपडेट लेकर आएंगे, तब पता लग पाएगा कि सभी 11 उत्तर प्रदेश की विधान परिषद की 11 सीटों में से किस पार्टी को कितनी सीटें मिली हैं।